जब से आनंद महिंद्रा ने भारत की पहली एयर टैक्सी की फोटो अपने एक्स अकाउंट से शेयर किए, तभी से लोगों के मन में सवाल उठ रहा है कि भारत में एयर टैक्सी की सुविधा कब से शुरू होगी। आपको बता दें कि पूरी दुनिया में किफायती यात्रा और समय की बचत के लिए एयर टैक्सी का ट्रेंड बढ़ गया, इसलिए एविएशन सेक्टर इसे भविष्य का एक सफल बिजनेस मान रहा है। एयर टैक्सी दरअसल कम समय में लंबी दूरी की यात्रा को पूरा करने में मदद करती है। साथ ही इसके पीछे हवाई जहाज पकड़ने की तरह एयरपोर्ट पर नहीं जाना पड़ता। साथ ही हवाई टिकट के मुकाबले एयर टैक्सी का किराया भी काफी कम होता है, इसलिए इसे आने वाले दिनों में एविएशन स्टार्टअप के तौर पर देखा जा रहा है। जॉबी एविएशन स्टार्टअप विश्व की पहली एयर टैक्सी लॉन्च करने जा रहा कंपनी दुबई में जल्द ही दुनिया की पहली फ्लाइंग टैक्सी सर्विस शुरू करेगी। स्टार्टअप के द्वारा इस साल के शुरुआत में गल्फ एमिरेट्स के साथ ही साझेदारी में काम करने की घोषणा की गई थी। 2025 तक ये टैक्सी दुबई में शुरू हो जाएगी और जॉबी एविएशन में टोयोटा जैसी दिग्गज कार कंपनी भी तीन सौ चौरानवे मिलियन डॉलर निवेश कर रही है। इसी कड़ी में भारत में भी इटग्लोब एविएशन व आर्चर एविएशन मिलकर एयर टैक्सी सेवा शुरू कर रहे हैं। साल 2026 तक दिल्ली के कनॉट प्लेस से गुरुग्राम तक एयर टैक्सी सेवा शुरू होने की संभावना है। नई दिल्ली के कनॉट प्लेस गुरुग्राम का सफर एयर टैक्सी से ही सात मिनट में ही पूरा हो सकेगा। इस एयर टैक्सी में पायलट सहित पांच व्यक्ति यात्रा कर सकेंगे। मुंबई, बेंगलुरु में भी एयर टैक्सी शुरू करने की योजना है। इंटरग्लोब इंटरप्राइजेस की एयर टैक्सी का नाम मिडनाइट होगा। कंपनी ने बताया कि हमारा लक्ष्य है कि दिल्ली के कनॉट प्लेस से गुरुग्राम तक की 27 किलोमीटर यात्रा में अभी 60 से 90 मिनट तक का समय लगता है। हमारा लक्ष्य है कि इस एयर टैक्सी से इस समय को 7 मिनट किया जा सके। एयर टैक्सी में पायलट के अलावा चार यात्री बैठ सकते हैं। सिंगल चार्ज में इसकी रेंज लगभग 150 किलोमीटर है। आर्चर एविएशन के अनुसार कनॉट प्लेस से गुरुग्राम तक की सात मिनट की फ्लाइट का किराया करीब दो से तीन हजार रुपए तक हो सकता है।